नमस्कार दोस्तों, चैत्री नवरात्रि की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ और माँ जगदम्बिका पराम्बिका भगवती के चरणों में यही प्रार्थना कि हे भगवती, इस महामारी से हम सबको, हमारे भारत देश को और समग्र विश्व को बचाए, समग्र प्राणी मात्र का कल्याण करे, यही प्रार्थना। दोस्तों, यह महामारी ने चीन में जन्म लिया और चीन से निकलकर समग्र विश्व को यह महामारी अपना भक्ष्य बना रही है। ये चलते चलते अपने भारत देश में भी प्रवेश कर गई है। दोस्तों, हर राज्य सरकार ने, केंद्र सरकार ने लॉकडाउन किया है। लॉकडाउन का मतलब है हम हमारे घर से बाहर न निकले, चाहे कुछ भी हो जाए। थोड़ा सा संयम रखें। बहुत दुख होता है, माध्यम सबसे विनती करके कह रहे हैं, चिल्ला कर कह रहे हैं कि भैया घर से बाहर मत निकलो, मत निकलो, फिर भी लोग निकल रहे हैं। तंबाकू लेने के लिए, बीड़ी सिगरेट लेने के लिए हंस भी नहीं सकते। इतना दुख होता है कि हम इतने सीरियस नहीं हो सकते। और केवल हमारी जान को, हमारे जीव को खतरा नहीं है। यदि हम एक व्यक्ति भी अगर संक्रमित होते हैं तो पूरे समाज को संक्रमित कर सकते हैं, पूरे राज्य को संक्रमित कर सकते हैं, पूरे राष्ट्र को संक्रमित कर सकते हैं। क्या चीन, America, England, France, Japan, Italy, पूरा यूरोप क्या समृद्ध देश नहीं है? उनके पास साधन सामग्री संपत्ति की कोई कमी है? बिल्कुल नहीं। उनके पास कमी थी सजगता की, सतर्कता की, और इसकी वजह से आज इटली में जो हाहाकार मचा है, मौत ने अपना तांडव प्रदर्शित किया है। दोस्तों, इटली में इस संक्रमण के बाद यदि मनुष्य की मृत्यु होती है तो उसके सगे संबंधी भी अंतिम संस्कार करने नहीं जा सकते हैं। जरा सोचिए, मिलिट्री की गाड़ी आती है, उस मृत शरीर को लेकर अंतिम संस्कार करने जाती है। मेहरबानी करके हमारे प्रधानमंत्री जी ने तीन-तीन बार नम्र आवाहन किया है कि भैया घर से बाहर न निकलो, न निकलो। एक घर के बाहर लक्ष्मण रेखा है, उसका पालन कीजिए, घर के बाहर न निकलें। फिर भी पता नहीं क्यों लोग भीड़ में जा रहे हैं। और जीवनावश्यक वस्तुएँ हमें मिलेगी केंद्र सरकार के आदेश अनुसार राज्य सरकार अपना प्रबंध कर रही है, हर राज्य सरकार सतर्क है। थोड़ा संयम रखिए, जीवनावश्यक वस्तुएँ हमें मिलेगी।
लेकिन सिर्फ संयम रखना है। हमारे देश की संस्कृति में हमारे देश के हर एक महान संत ने संयम और धीरज रखने की ही सीख दी है। हमारे ऋषि मुनियों ने भी यही सीख दी है। हमारे सारे धर्मों के धर्म ग्रंथों में यही है कि भैया धीरज का फल हमेशा मीठा होता है, संयमित रहिए भैया। कबीर साहब ने भी यही कहा है, बहुत गई थोड़ी रही, व्याकुल मन मत होए, धीरज सबका मित्र है, करी कमाई न खोए। दोस्तों, बहुमूल्य जीवन ईश्वर ने हमें दिया है। इस मनुष्य प्राणी को बुद्धि देकर भेजा है। थोड़ा विचार कीजिए, इतना ही विचार कीजिए कि मैं अगर बाहर जाऊंगा और संक्रमित होकर आऊंगा, मेरे परिवार को संक्रमित करूंगा, मेरे समाज को संक्रमित करूंगा, और ये संकट पूरे राष्ट्र भर फैल सकता है। भैया, ये महामारी का केवल एक ही मंत्र है, एक ही शस्त्र है, घर में रहो। और घर में रहकर ही इस महामारी पर हम विजय प्राप्त कर सकते हैं। मेरी हाथ जोड़ के प्रार्थना है भैया, कृपा करके घर में रहिए और राज्य सरकारों के आदेशों का पालन कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।